वेल्कम बाक टू आर गार्णिंग चानल रियांश प्लांसिंपो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ग्रो करेंगे हल्दी को हल्दी की गाठे हैं जो मैं घर से लेके आई थी और यह बहुत टाइम से पड़ी हुई है और अब यह इसी सीजन में यह क्या होता है कि यह स्प् यह फैसे प्रिफनगी इस ग्रोटी जाती थी तो च्रक्राइब रहती है नमी रहती है पानी की पर चुर्ता है वहां पर हल्दी अच्छे से ग्रोला हो जाती है लेकिंध कंटेनर घा डर्णिंग की बात करते हैं गंबलो एं सकीम्रेडाब आम के बांः घरणिंग साही होता है आमके बागों की जमीन या किसी भी अम्रूद या कोई भी बाग होते हैं उनकी जमीन बहुत अच्छी भुरबुरी हो जाती है क्योंकि उस छायादार जगाए में अर्थवांस बहुत होते हैं और वो उस मिट्टी को नाइट्रोजन से इतना भर देते हैं कि कोई भी हैं उसमें ग्रो करके देखेंगे पहला experience है तो कुछ बात जो मुझे जानकारी है इसके वारे में वह मैं आपको बता देती हूं तो हल्दी क्या है कि यह शुद्ध और्गानिक हल्दी है सबसे पहली बात तो कि शुद्ध और्गानिक हल्दी है इसमें कोई chemical कुछ भी को मि जब इसको लगा देते हैं तो पानी की ज़णजट भी खतम होता है और जब इसकी हर्वेस्टिंग करते हैं तो छोटा-चोटा सा ट्यूबर्स जमीन में छोड़ दिया जाता है क्योंकि जैसे ही उसका सीजन आएगा ये टूबर्स ग्रो हो जाएगा और खुद टूबर्स बनते रहेंगे डिवाइड होते रहेंगे तो इस तरह से ये इसका प्रोसेश चलता है ऐसा नहीं होता कि खेतों में मैं बड़े एरिया की बात कर रही हूं कि आपने एक बार ग्रो मिट्टी की देखें ऐसा कोई नियम नहीं है कि किसी पर्टिकुलर मिट्टी में इसको ग्रो किया जाएगा तो अगर आपके पास नॉर्मल सी गार्डन सोयल हैं जो भी आपकी एरिया की जो भी मिट्टी है उसमें डिराक्टी लगा सकते हैं मौनसून अभी मेरे इस से नॉ दीजे और उसके बाद इसमें अच्छा खासा पानी आप दे दीजे सेकेंड ऑप्शन होता है कि अगर आपके एरिया की मिट्टी बहुत हार्ड है तो उसमें थोड़ा सा आप रेट मिलाकर उसे लगा सकते हैं थाड ऑप्शन कि आप बहुत ही वेल ट्रेंड है गार्डिंग म आपने अलग लगता है का सोयल मिक्षर बनाया है उसमें वामी कंपोज गोबर खाद यह वो सब दिया है तो उसमें भी आप लगा सकते हैं वो तो और भी अच्छा उसमें और बहुत होगी हां अगर हल्दी लगाई है और आपके पास गोबर खाद मिल जाता आपको कहीं से तो सीजन में एक बारा आप उस गंबले की मिट्टी में गोबर खात जरूर एड़ कर दीजे बुरबुरी सी मिट्टी में ही हल्दी अच्छे से ग्रोव होती है सगीन बात है कि सीजन इसका क्या होता है सीजन में देखू सर्दियों में इसका प्लांट खुद मर जाता है तूबर्स जिंदा रह जाते हैं लेकिन जैसे गर्मिया आएंगी तो गर्मियों में जब आप इसके मिट्टी सूखने लगते पानी देने लगते ये फिर से ग्रोव हो जाता है मौनसून में बहुत अची बड़ात होती है इसके टूबर्स डिवाइड होते है तो इस तरीके से इसकी जो पैदावार नीचे होते है वो बढ़ती चली जाती है और रखना कहां पर है बहुत जादा तेज धूप में नहीं रखना है आप जैसे चिल्चिलाती गर्मी है और तो ऐसा नहीं कि आपका हल्दी का पौदा ग्रो हो गया तो आप इसको लूँ में छोड़ देंगे उसमें तो बिल्कुल ही मर जाएगा ठीक है और मैं क्योंकि आ काम भी करती है कच्छी हाल्दी होने का फाइदा भी या जब आ新ंदर मों मुलायम मार्व हो और इसको में जूँ आप इसको थोड़ा सा काट के रगड के पानी में वो बाल के पी लिजे, दूर में वो बाल के पी सकते हैं, लंग इंफेक्शन के दूर करती हैं, और भी ना जाने कितनी सारे उपडन, फेस क्रीम, फेस पैक, बहुत सारी चीजों में ये यूज होती हैं, तो अभी मैं इसको लगा के तो क्या दिखाऊंगी, इसमें बस एक ऐसा गड़ा कर लेते हैं, और इसमें थोड़ा सा और काफी अंदर इसको दबा देंगे, ऐसे ऐसे करके थोड़ा और अंदर गहराई में, और बस पानी देना है, तो यही इसका प्रॉसीज होता है, मैं आपको एंड में जिन को नहीं पता था, तो वो जान गए है, उमीद करती हूँ कि आपने वीडियो को लाइक किया होगा, चानल पर नहीं आए तो सब्सक्राइब किया होगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक किल खुश रहे हैं, हपी गाड़निंग, गो ग्रीन फ्रेंज,